दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि ब्रह्मांड कितना बड़ा है? ये जानने से पहले जानते हैं कि ब्रह्मांड क्या है। संपूर्ण समय अंतरिक्ष और उसके अंदर मौजूद सभी चीजों को मिलाकर ब्रह्मांड बनता है और इसे ही ब्रह्मांड कहते हैं। ब्रह्मांड में सभी तारे, ग्रह, आकाश गंगा, अपरमाणविक कण और सारी ऊर्जा शामिल है। आइए जानते हैं हमारा ब्रह्मांड कितना बड़ा है। दोस्तों, हमारा ब्रह्मांड कितना बड़ा है ये बात का पता लगाना मुश्किल है क्योंकि यह हर सेकंड लगभग तीन लाख किलोमीटर फैलते जा रहा है। हमारे ब्रह्मांड में कई अरब तारे हैं जो हमारी पृथ्वी से कई गुना ज्यादा बड़ा है। ब्रह्मांड में दिखने वाले दो तारे के बीच की दूरी को मापे तो उनका डिस्टेंस भी हजारों लाखों किलोमीटर होता है, जिससे हमको पता चलता है कि हमारा ब्रह्मांड कितना बड़ा हो सकता है। फिर भी जब से इंसान की उत्पत्ति हुई तब से लेकर आज तक विज्ञान ब्रह्मांड को समझने की और नापने की लगातार कोशिश कर रहा है, लेकिन फिर भी अभी तक ब्रह्मांड का पता नहीं चल पाया है। वैज्ञानिकों के मन में एक ही सवाल चलता रहता है कि how big is the universe in kilometres, यानी ब्रह्मांड कितना किलोमीटर बड़ा है। लेकिन बहुत सारी मेहनत के बाद वैज्ञानिकों ने पता लगाया है कि हमारा ब्रह्मांड लगभग तिरानवे अरब प्रकाश वर्ष चौड़ा है। इसको किलोमीटर में मापना असंभव है। फिर भी उदाहरण के लिए मैं आपको बता दूं कि एक प्रकाश वर्ष मतलब नौ दशमलव पाँच ट्रिलियन किलोमीटर होता है। अब आप खुद इस पर सोचें कि सिर्फ एक प्रकाश वर्ष का ही किलोमीटर इतना ज्यादा है जिसकी संख्या भी हमें याद नहीं रह सकती, तो तिरानवे अरब प्रकाश वर्ष को किलोमीटर में नापना क्या संभव हो सकता है? बिल्कुल नहीं। चलिए और डीप में जाते हैं, जिससे पता चलेगा कि how big is our universe, यानी हमारा ब्रह्मांड कितना बड़ा है। चलिए अब ब्रह्मांड में थोड़ा और अंदर जाते हैं, जहां हमारी मंदाकिनी galaxy मौजूद है, जिनको हम मिल्की वे के नाम से जानते हैं। इसका सफर करने के लिए यह जानना आवश्यक है कि हमारी मंदाकिनी यानी कि आकाशगंगा कितनी बड़ी है। दरअसल दोस्तों, आकाशगंगा लगभग बावन हजार आठ सौ पचास प्रकाश वर्ष बड़ी है और करीब तेरह अरब साल जितनी पुरानी है। हमारी इस आकाशगंगा में करीब सौ अरब से चार सौ अरब तारे हैं, जो गुरुत्वाकर्षण के कारण एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इसके अलावा करीब सौ अरब प्लैनेट्स, ब्लैक होल और सौरमंडल भी मौजूद है। अब हमें जानना है कि हमारी galaxy कितनी बड़ी है। तो चलिए अब जानते हैं कि ऐसी कितनी आकाशगंगा मौजूद है हमारे ब्रह्मांड में, जिससे हम ब्रह्मांड की ओर गहराई के बारे में जान सकेंगे। खगोल शास्त्रियों के मुताबिक ब्रह्मांड में करीब 200 अरब से भी ज्यादा आकाशगंगा मौजूद है, जिनमें से कई सारी आकाशगंगा हमारी मंदाकिनी आकाशगंगा से कई गुना ज्यादा बड़ी है। इसके अलावा अभी भी कई अरब आकाशगंगा ब्रह्मांड में मौजूद होने का दावा वैज्ञानिक कर रहे हैं। इससे हमको यह पता चलता है कि हमारा ब्रह्मांड कितना बड़ा है, क्योंकि यह तो सिर्फ शुरुआत है।
अभी भी ब्रह्मांड के रहस्यों को खोजा जा रहा है, जिसमें कई सारे और सौर मंडल और आकाशगंगा मिलने की संभावनाएं हैं। दोस्तों, अभी तक हमने जाना कि ब्रह्मांड कितना बड़ा है और इसके अंदर कितनी गहराई है। तो चलिए अब जानते हैं कि हमारा ब्रह्मांड कितना पुराना है। दोस्तों, खगोल शास्त्रियों के मुताबिक हमारे ब्रह्मांड की आयु लगभग तेरह दशमलव सात सौ निन्यानवे अरब साल है। वैज्ञानिकों के मुताबिक तेरह दशमलव सात सौ निन्यानवे अरब साल पहले ब्रह्मांड सिर्फ एक छोटा सा गोला ही था, जिसमें कई सारी ऊर्जा समाई हुई थी और इसी भारी मात्रा में शामिल ऊर्जा के चलते ये छोटे से गोले में बिग बैंग होता है, जिससे कई सारे परमाणु बाहर निकले और सारे ब्रह्मांड की रचना हुई और यह ब्रह्मांड हर सेकंड करीब तीन लाख किलोमीटर फैलता रहता है। अब जैसे कि हमने बात की कि हमारे ब्रह्मांड के बारे में वैज्ञानिक अभी भी पूरी तरह से पता नहीं लगा पाए हैं, तो सवाल आता है, क्या ब्रह्मांड अनंत है? जैसे कि हमने आगे ही बात की थी कि वैज्ञानिकों के मुताबिक हमारा ब्रह्मांड करीब तिरानवे अरब प्रकाश वर्ष तक फैला हुआ है। हालांकि यह भी सिर्फ अंदाज़ा है और हर सेकंड ब्रह्मांड तीन लाख किलोमीटर बढ़ता जा रहा है। इसलिए फिलहाल तो यह ही कहना उचित है कि ब्रह्मांड अनंत है, क्योंकि किसी भी देश के वैज्ञानिक के पास ब्रह्मांड का सही माप नहीं है। अभी हम ब्रह्मांड के सही नाप का भी पता नहीं लगा पाए हैं, इसके मध्य तक भी नहीं पहुंच पाए हैं। ऐसे में एक और सवाल आता है कि क्या ऐसे और भी ब्रह्मांड मौजूद है? दरअसल वैज्ञानिक मानते हैं कि हमारे आकाश में कई सारे ब्रह्मांड मौजूद हैं, लेकिन आज तक कोई भी इसके पक्के साबुत नहीं दे पाया है। कई सारे देश के वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड की गहराई मापने की कोशिश की है, लेकिन वो लोग इसके बारे में पता नहीं लगा पाए थे। तभी बीसवीं सदी में आयरलैंड के एडमंड फॉर्नियर ने ऐलान कर दिया कि आकाशगंगा में और भी ब्रह्मांड मौजूद है। एडमंड फॉर्नियर की इस बात से वैज्ञानिक और भी उलझन में पड़ गए और दूसरे ब्रह्मांड के बारे में पता लगाने लगे, लेकिन यह नामुमकिन है। अगर हम बिग बैंग थियरी की बात करें तो यह मुमकिन है कि आकाश में और भी ब्रह्मांड मौजूद है, क्योंकि बिग बैंग के कारण परमाणु निकले थे जिससे ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई और यह परमाणु अभी भी मौजूद है। तो जिस तरह से यह ब्रह्मांड पैदा हुआ, इसी तरह से दूसरे ब्रह्मांड भी मौजूद हो सकते हैं। यहाँ तक कि कई सारे वैज्ञानिक यह भी मानते हैं कि ब्रह्मांड से दूसरे छोटे-छोटे ब्रह्मांड पैदा हो सकते हैं, जैसे दो तारे के आपस में टकराने से ब्लैक होल का निर्माण होता है। खैर, अभी भी इसका कोई भी सबूत नहीं मिला है, लेकिन सभी खगोल शास्त्री और वैज्ञानिक इस बात को मानते हैं कि कई सारे ब्रह्मांड मौजूद हैं और इसीलिए वैज्ञानिकों ने थ्योरी ऑफ एवरीथिंग पर काम करना शुरू कर दिया है।
आइए जानते हैं कि हमारे ब्रह्मांड में कितने सौरमंडल हैं। दोस्तों, हमारे ब्रह्मांड में कई सारी सोलर सिस्टम्स यानी सौरमंडल मौजूद है, जिसका हम कभी पता भी नहीं लगा पाएंगे। सिर्फ हमारी मंदाकिनी आकाश गंगा में ही करीब 300 अरब तारे हैं और पूरे ब्रह्मांड में करीब 200 अरब से भी ज्यादा आकाश गंगाएं हैं और हर एक आकाश गंगा के पास कम से कम 100 अरब से ज्यादा तारे हैं। उनमें से एक हमारा सौरमंडल है और हमारे इस सौरमंडल में कई अरब तारे हैं। इनमें सिर्फ हमारे सूर्य के करीब 200 अरब तारे हैं। वैज्ञानिकों के मुताबिक सिर्फ हमारी आकाश गंगा में ही 100 अरब से भी ज्यादा सौरमंडल है। तो जरा सोचिए पूरे ब्रह्मांड में कितने सौरमंडल मौजूद होंगे, हम कभी भी इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते। अनंत ब्रह्मांड में कई सारे सौरमंडल मौजूद है, लेकिन सभी के ऊपर बात करना किसी के लिए भी संभव नहीं है। तो हम सिर्फ अपने सौरमंडल के बारे में बात करते हैं कि हमारा सौरमंडल बहुत ही बड़ा है, जिसमें एक सूर्य, आठ ग्रह, पांच बौने ग्रह, एक सौ इक्यासी चंद्रमा, पाँच लाख पचपन हजार चार सौ उल्कापिंड यानी एस्ट्रॉइड्स, चार हजार सत्रह धूमकेतु यानी कॉमेट्स और कई अरब छोटे पिंड शामिल हैं। हमारा सौरमंडल करीब चार दशमलव पाँच छह आठ अरब साल पुराना है। तो दोस्तों, यह थी ब्रह्मांड की जानकारी। आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।